स्टूडेंट्स, अब देखिए एक्सरसाइज 9.2 का फर्स्ट एग्जांपल, ठीक है। फर्स्ट एग्जांपल जो आपकी बुक में कर रखा है वो अलग तरीके से है, लेकिन हम क्या करेंगे, जो हमारा जनरल प्रोसीजर है उस प्रोसीजर को फॉलो करके इस एग्जाम्पल को सोल्व करेंगे, ठीक है। आपके पास क्या है, if a particle is projected from an F से एट ए डिस्टेंस ए, कि हमने क्या किया, एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया एफ से पॉइंट से, और वो एफ से पॉइंट कहाँ पे है आपके पास, ए डिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। तो मान लो आपके पास ये फिक्स पॉइंट है, यहाँ से ये पॉइंट जो है आपके पास ये कितना है आपका एफ से पॉइंट मान लिया आपने, और ये कितने डिस्टेंस के ऊपर है, ए डिस्टेंस के ऊपर। तो यहाँ से पार्टिकल को क्या किया आपने, प्रोजेक्ट किया। किस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया, velocity from infinity under the action of central force this, prove that orbit is this. तो देखो क्या बताया था पिछली वीडियो में कि जो भी आपके पास इस टाइप के क्वेश्चंस होंगे उनमें क्या दिया मिलेगा, एक तो फोर्स दिया मिलेगा, दूसरा क्या दिया मिलेगा आपके पास, वेलोसिटी गिवन होगी। वेलोसिटी आपके पास किसी भी फॉर्मेट में हो सकती है, आप उस वेलोसिटी को इवेलुएट करोगे। जैसे यहाँ पे जो वेलोसिटी दे रखी है वो क्या है, वेलोसिटी फ्रॉम इन्फिनिटी, ठीक है। तो आपको क्या फाइंड आउट करना होगा इस टाइप की प्रॉब्लम में, ऑर्बिट फाइंड आउट करना हो। तो उसके लिए हमने स्टेप्स बताए थे। सबसे पहला स्टेप क्या था, फोर्स को राइट डाउन करो कि आपका फोर्स कितना है। दूसरा स्टेप क्या था, वेलोसिटी को इवेलुएट करो। तो फोर्स तो आपका कितना है, M R raise to power minus seven. Velocity क्या है आपके पास, वेलोसिटी फ्रॉम इन्फिनिटी। तो आपके पास एक फॉर्मूला होता है वेलोसिटी फ्रॉम इन्फिनिटी का, कि अगर v आपके पास वेलोसिटी है from infinity at an F से at a distance a from the centre of force, तो जो ये वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, minus two integration infinity to a F D R. ये आपके पास फॉर्मूला होता है वेलोसिटी फ्रॉम इन्फिनिटी का, ठीक है। एफ गिवन है आपके पास, एफ की वैल्यू पुट कर दी। एफ कितना है आपके पास, M R raise to power minus seven, ठीक है। इसको इंटीग्रेट किया, सोल्व किया, तो आपके पास कितना आएगा, ये आपका M upon three A raise to power six, ठीक है। ये तो आपने क्या कर ली, वेलोसिटी को इवेलुएट कर लिया। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप था, नेक्स्ट स्टेप क्या था आपके पास, डिफरेंशियल इक्वेशन लिखते थे आप ऑर्बिट की, और उसको two D U by D theta से मल्टीप्लाई करते थे, ठीक है। Central orbit की जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो क्या होती है आपके पास, ये होती है। एफ आपको कितना गिवन है, M U raise to power seven, ठीक है। यू में कन्वर्ट करना होता था आपको फोर्स को, तो फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, एम यू की पावर सेवन। टू से जब पावर यहाँ कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा, M U raise to power five.
फिर क्या किया, दोनों तरफ two d u by d theta से मल्टीप्लाई, ठीक है, two d u by d theta से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास क्या आएगा, ये वाला फॉर्मेट आएगा, ठीक है। फिर क्या किया आपने, फिर आप करोगे इसको इंटीग्रेट। इंटीग्रेट जब आप करोगे तो ये आपके पास क्या बनेगा, ये आपके पास बनेगा d by d theta of d u by d theta का whole square plus u square. ये जो क्वांटिटी है आपके पास है इसका डेरिवेटिव है, ठीक है। तो अगर आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो डेरिवेटिव से इंटीग्रेशन कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा आपके पास, ये टर्म बचेगी। And this is equal to two m u की पावर फाइव का इंटीग्रेशन करोगे कितना आएगा, यू की पावर सिक्स, सिक्स से divide plus constant of integration, ठीक है। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप था वो क्या था, कांस्टेंट की वैल्यू इवेलुएट करना और एच की वैल्यू इवेलुएट करना। कैसे इवेलुएट करोगे, आपको पता है वेलोसिटी जो होती है आपके पास, अगर Central orbit गिवन हो, पाथ की इक्वेशन गिवन हो, तो वेलोसिटी का क्या रिलेशन होता है, v square is equal to this. और इसकी वैल्यू फर्दर किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, तो आपने इसकी वैल्यू इसके इक्वल पुट कर दी, ठीक है। अब देखो जो नेक्स्ट स्टेप था सी वन निकालने के लिए आप किसका यूज करोगे, इनिशियल कंडीशंस का। इनिशियल कंडीशंस क्या है आपके पास कि अगर आपका पार्टिकल एफ से पे है, एफ से का मतलब आर की वैल्यू कितनी है आपके पास, ए है, आर अगर ए है तो यू कितना हो जाएगा, वन बाई ए हो जाएगा। और आपको पता है एफ से के ऊपर आपके पास जो पावर डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, या तो मैक्सिमम या मिनिमम। और जहाँ पे फंक्शन का मैक्सिमा या मिनिमा एग्जिस्ट करता है उस पे फंक्शन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आपके पास d u by d theta की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो, ठीक है। और वेलोसिटी कितनी गिवन है, वेलोसिटी है आपके पास जो आपने इवेलुएट की थी वो m upon three a raise to power six, ठीक है। सबकी वैल्यू क्या करोगे, इस इक्वेशन में पुट करोगे तो आपके पास कितनी आ जाएगी, वी स्क्वायर की वैल्यू तो ये थी आपके पास, h square as it is, d u by d theta कितना है आपका जीरो, यू कितना है आपके पास वन बाई ए, तो वन बाई ए स्क्वायर हो जाएगा ये। This is equal to one by three m, u की वैल्यू कितनी है one by a raise to power six हो जाएगी प्लस सी वन। जब इन दोनों को इवेलुएट करोगे तो आपके पास h की वैल्यू आ जाएगी, इन दोनों को इवेलुएट करोगे सी वन की वैल्यू आ जाएगी, दोनों को इवेलुएट करोगे सी वन कितना आएगा, जीरो आएगा, और आपके पास एच स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, m by three a raise to power four, ठीक है। जो भी वैल्यूज आई हैं आपकी उनको क्या करो, इस स्टार इक्वेशन में पुट कर दो। इक्वेशन में पुट किया तो आपके पास क्या आ गई, ये वाली टर्म आएगी, ठीक है। फिर क्या किया आपने, m से आपका m कैंसिल, थ्री से आपका थ्री कैंसिल, a की पावर फोर को उधर शिफ्ट कर दो, कितना आ जाएगा d u by d theta का whole square plus u square is equal to this. U square को भी क्या करो, उधर शिफ्ट कर दो, तो आपके पास कितना आ जाएगा ये D U by D theta की वैल्यू आपके पास आएगी ये। फिर आपने क्या किया, d u by d theta के लिए स्क्वायर रूट ले दिया दोनों तरफ, तो आपके पास ये वाली टर्म आ गई। अब देखो जो ऑर्बिट आपको शो करना है वो किसकी टर्म में है, आर और थीटा की टर्म में है। तो आपने क्या किया, रिवर्स बैक यू को क्या पुट कर दिया, वन बाई आर पुट कर दिया। यू की वैल्यू अगर वन बाई आर है तो d u by d theta की वैल्यू ये आ जाएगी। दोनों वैल्यूज़ को क्या किया, इस डबल स्टार इक्वेशन में पुट किया, ठीक है। पुट करके आप क्या करोगे, वेरिएबल को सेपरेट करोगे, उसको इंटीग्रेट करोगे और जो भी आपके पास यहाँ पे कांस्टेंट आएगा उसकी वैल्यू को इवेलुएट करोगे, ठीक है। उसको इवेलुएट करने के लिए आपने क्या किया, देखो वही कंडीशंस का यूज़ करोगे। कंडीशंस क्या है कि जब आपके पास थीटा जीरो है, थीटा जीरो का मतलब इनिशियली, इनिशियली अगर आपके पास थीटा जीरो है तो आपका आर कितना है, ए। इन सारी वैल्यूज़ को इसमें पुट करो, सोल्व करो, आपके पास क्या आ जाएगी, रिक्वायर्ड इक्वेशन आ जाएगी ऑर्बिट की, ठीक है। तो जो ये एग्जाम्पल फर्स्ट दे रखा है आप उसको इस प्रोसीजर से करना, बुक में आपका थोड़ा डिफरेंट दे रखा है, ठीक है।